नमस्कार आप सभी का स्वागत है NKP Production में और आप सभी को में बता देना चाहूँगा कि आपके लिए एक प्लेस्मेंट से नोटिपिकेशन आया है आपको बता दे उससे पहले कि मारवारी कॉलेज के अस्टुडेंट तो अपलाई कर सकते हैं इसके साथ साथ में आप पूरा जो डिटेल है सारा डिटेल को मैं अभी आपके तक बताने वाला हूँ आप अन तक वीडियो में बने रहिएगा आपको बता देना चाहेंगे कि इसमें जो है जो कमपनी है कमपनी का नाम एशेंचर है वहीं आपको बता देना चाहेंगे कि इसमें जो भी डिटेल चाह इसके अलावे भी जितने भी notification वो आपको मिलते रहेंगे अभी हम आते हैं कि इसमें ये जो प्लेस्मेंट से notice निकल करके आई है उसमें क्या है सबसे पहली बात है कि जो a student 2016-17-18-19-20-18 मतलब 2019-16 के बाद जो a student पास आउट हो चुके हैं UG में या तो BA हो या BC हो आपका कोई भी stream हो और अगर आप 2016 के बाद से आप qualified हो चुके हो मतलब कि आप pass हो चुके हो पास आउट हो तो आप appear हो सकते हो आपको बता देने चाहेंगे जो अभी current बेच में है semester 6 में है उनको ये म का नहीं मिलेगा जो pass out हो चुके हैं जैसे 2028 में जो थे वो pass out हो चुके हैं उसी तरह 2016 से लेकर के 2028 तक में जो pass out हो student है वो apply कर सकते हैं कोई भी college के student apply कर सकते हैं कहीं का भी हो प्रोसेस क्या है उसके में जानकारी अभी दे रहा हूँ वहीं आपको बता देना चाहेंगे कि इसके लिए आपका age factor सबसे बड़ा matter रखता है आपका 28 year से ज़ादा नहीं होना चाहिए age limit जो दिया गया है 28 year दिया गया है वहीं आपको बता दे इसमें जो ctc मिलेगी मतलब कि आपका जो income मिलेगा वो income आपको बता देना चाहेंगे 2.4 lakh per annum की होगी training period में एक साल का आपका training period होगा अगर आपका selection होता है तो 2.4 lakh 1 year में मिलेगा वहीं एक साल के बाद में आपका जो ctc बनेगी वो 4 lakh की हो जाएगी एक साल के बाद में तो आपको बता दे इसके लिए आपको क्या करना है selection process क्या है ये भी में detail आपको बताने वाला हूँ तो इ 21 से लेकर के आपका registration स्टार्ट हो रहा है 21 March 2022 से लेकर के 28 March 2022 तक में आपका registration हो रहा है registration करने के लिए आपका document क्या क्या चाहिए आप अधार काड ले आईएगा अगर जोर्रत पड़े तो cv होना must है आपको cv आपका लेना है अपना cv मतलब कि आपका bio data को निकाल करके आप अधार के देड़ बजे साड़े गारा बजे से लेकर के देड़ बजे तक 28 March 2022 के अंदर आपको जमा कर देना है अधार बजे से लेकर के देड़ बजे के बीच में ही college में आप चाह करके placement सेल कहां पर है जो नए student है जो मारवाडी college के नहीं है दूसरे student के जैसे गोशनर के ह किजिएगा जो मारवाडी college का gate इंटर किजिएगा principal sir के office के just उपर वाले building में आपको बता दें उस floor में placement से ले मारवाडी college प्लेस्मेंट से ले उसमें आपको जा करके रिजियो में जमा कर देना है selection process क्या है कि 29 तारिक को आपका selection process होगा दो पहर दो बज़े से 29 तारिक को आपका selection process होगा यह पहला selection होगा यह selection होने के बाद आपका यह नहीं क्यों attendance चाहिए आपका 90% attendance होगा और उसमें जो assignment दी जाएगी दो मैंना के अंदर में वो assignment दी जाएगी और आपका interview जो होगा और जो भी assignment दी जाएगी जो test होगा उस पे अगर आप qualified होते हैं उस 90% attendance होता है ट्रेनिंग के दौरान में आपका online होगा वो training जो भी होगा वो online होगा अ होते ही आपका job leader मिलेगा वही दो मंद का training जो होगा उसके अनुसार आपका selection होगा और selection जैसे ही आपका हो जाता है एक साल तक आपको 2.4 lakh का package मिलेगा वहीं दूसरे साल से जो आपका starting और training के बाद में वह 4 lakh का हो जाएगा कोई भी stream का apply कर सकते हैं बीए बीसी बीकॉम और किसी तरह का दिक्कत होती है तो आप description में मेरा number दिया हुआ है आप मेसेज कर सकते वार्सप में call नहीं कीजेगा और आपको बता देना चाहेंगे कि अगर किसी तरह कोई दिक्कत होती है इसके regarding तो आप मरवाडी college placement cell में अनुभाव सर से मिल लेजे सबसे helpful इंसान है सर उन् college 29 को स्क्रीन है हुआ 28 से पहले 28 को डेड़ बजे से पहले आप अपना registration करवा लिजे प्लेस्मेंट से मारवाडी college राची में जा करके और कोई दिक्कत होती है तो आप डैम करेंगे और लाइक सेर सब्सक्राइब चरूर करेंगे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत पर धन्यवाद